Diwali की सफाई में धनतेरस से पहले घर से अवश्य ही निकाल फेंके ये एक चीज, वरना घर में होगा गरीबी और दरिद्रता का वास। माँ लक्ष्मी नहीं करेंगी घर में प्रवेश, साल भर रहेगी धन की कमी। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को Diwali का पर्व मनाया जाता है। अमावस्या की तिथि 24 अक्टूबर 2022 सोमवार के दिन पड़ रही है। इसी दिन Diwali का पर्व मनाया जाएगा। पौराणिक मान्यता के अनुसार Diwali दीपों का पर्व है। ये पर्व सुख, Smridhi और वैभव का भी प्रतीक है। इस दिन लक्ष्मी जी की विशेष पूजा और आराधना की जाती है। इस दिन विधि पूर्वक शुभ मुहूर्त में लक्ष्मी पूजन करने से धन की देवी लक्ष्मी जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, Diwali का शुभ मुहूर्त कुछ इस प्रकार से है। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि 23 अक्टूबर शाम छह बजकर चार मिनट से 24 अक्टूबर शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट तक। कृष्ण पक्ष की अमावस्या 24 अक्टूबर शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से 25 अक्टूबर शाम चार बजकर अठारह मिनट तक। लक्ष्मी पूजा मुहूर्त 24 अक्टूबर शाम छह बजकर तिरपन मिनट से रात आठ बजकर सोलह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त 24 अक्टूबर सुबह ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट से दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट तक। विजय मुहूर्त 24 अक्टूबर दोपहर एक बजकर छत्तीस मिनट से दो बजकर इक्कीस मिनट तक। नरक चतुर्दशी लक्ष्मी पूजन 24 अक्टूबर दिन सोमवार। गोवर्धन पूजा 25 अक्टूबर दिन मंगलवार। भाई दूज 26 अक्टूबर दिन बुधवार। दोस्तों, लक्ष्मी की पूजा विधि किस प्रकार से है? लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए Diwali का दिन सबसे उत्तम बताया गया है। पौराणिक मान्यता के अनुसार इस दिन स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। इसके बाद लक्ष्मी जी की पूजा आरंभ करनी चाहिए। पूजा में लक्ष्मी जी के मंत्र और आरती का पाठ अवश्य ही करना चाहिए। Diwali पर दान का भी विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन जरूरतमंद लोगों को दान देने से भी लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं। इस दिन माँ लक्ष्मी का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। माना जाता है कि दीपावली पर माँ लक्ष्मी अपने भक्तों को आशीर्वाद देने उनके घर आती हैं। लेकिन अगर आपके घर में Diwali के दौरान ये अशुभ वस्तुएं होंगी तो माँ लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएंगी और आपको साल भर धन की कमी बनी रहेगी। इसीलिए घर में बरकत हो और माँ लक्ष्मी का घर में वास हो, इसीलिए आप सभी दीपावली से पहले, यहाँ तक कि धनतेरस से भी पहले अपने घर से क्या चीज़ अवश्य ही निकाल फेंके जिससे आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास हो जाए और साल भर धन की कमी ना हो। शास्त्रों में बताया गया है कि जिस घर में गंदगी होती है उस जगह माँ लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती और उस घर में दरिद्रता का वास होता है। इसीलिए अपने घर से दरिद्रता और गरीबी को दूर करने के लिए सुख समृद्धि की कामना के लिए माँ लक्ष्मी को अपने घर आमंत्रित करने के लिए हम सभी धनतेरस से पहले ही अपने घर की सफाई कर लेते हैं। लेकिन कई बार ऐसा क्या होता है कि कुछ पुरानी चीज़ों को हम घर से निकालने की जगह उन्हें दोबारा घर में ही संभाल कर रख लेते हैं, जिससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। और जिस घर में नकारात्मक ऊर्जा होती है ना, उस घर में लड़ाई झगड़े ज़रूर होते हैं, गरीबी आती है, आलस रहता है, बीमारी रहती है और ऐसे में घर में माँ लक्ष्मी जी प्रवेश ही नहीं करती। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास हो, घर में गरीबी और दरिद्रता दूर हो जाए, घर में कभी पैसों की किल्लत ना आए, तो आप धनतेरस से पहले इन चीज़ों को अपने घर से अवश्य ही बाहर निकाल दें। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि क्या है वो चीज़ जो आपको धनतेरस से Diwali तक अपने घर से बाहर रखनी है, बाहर निकाल फेंकनी है, ताकि आपके घर में पूरे साल आनंद आ सके, धन आ सके। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है बेकार घड़ी। कई बार हम लोग घड़ी खरीदते हैं और घड़ी ख़राब होने के बावजूद भी उसकी सुंदरता की वजह से उसे अपने घर में रख लेते हैं। लेकिन अगर आप ही ऐसा करते हैं तो ऐसा भूल कर भी ना करें। आपके घर में कोई बंद घड़ी हो, चाहे वो दीवार वाली हो, चाहे वो हाथ की घड़ी हो, उसे या तो धनतेरस या दिवाली से पहले ठीक करा लें या फिर उसे अपने घर से बाहर निकाल कर फेंक दें, क्योंकि घड़ी आपकी प्रगति का प्रतीक है। दोस्तों, ऐसे में बंद पड़ी घड़ी निश्चित रूप से आपकी उन्नति में बाधक है। इसीलिए घर में बरकत और उन्नति के लिए आप इस दिवाली से पहले ही बंद घड़ी को अपने घर से निकाल फेंकें। तो दोस्तों, दूसरी चीज़ है जूते चप्पल। हम सभी कई सारे जूते चप्पल खरीदते हैं दोस्तों, और कई जूते चप्पल तो ऐसे भी होते हैं जो फट जाते हैं, कट जाते हैं, पुराने हो जाते हैं, लेकिन फिर भी हम उनको अपने घर से बाहर ही नहीं फेंक पाते और उन्हें अपने घर में ही एक कोने में कबाड़ की तरह संभाल कर रख लेते हैं। अगर आपके घर में भी ऐसे पुराने जूते चप्पल हैं तो उन्हें आप दीपावली के त्यौहार से पहले ही सफाई करते समय अपने घर से बाहर निकालना ना भूलें। जिन जूते चप्पल का आप प्रयोग ही नहीं करते, वो फटे पुराने जूते चप्पल घर में नकारात्मकता और दुर्भाग्य को लाते हैं। दोस्तों, तीसरी चीज़ है बर्तन। हमारे घर में मंदिर के बाद सबसे प्रमुख स्थान होता है रसोई का। रसोई को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। रसोई में कभी कबाड़ इकट्ठा नहीं करना चाहिए। खासकर रसोई में कभी भी टूटे हुए बर्तन नहीं रखने चाहिए। टूटे हुए बर्तनों में कभी भी भोजन भी नहीं करना चाहिए। बर्तन टूट गए हों या फिर चटक गए हों, अगर आपके घर में ऐसे बर्तन हैं तो आप इन्हें दिवाली से पहले घर से ज़रूर बाहर निकाल फेंकें, क्योंकि टूटे हुए बर्तन, चटके हुए बर्तन घर में लड़ाई झगड़े के कारण बनते हैं और जिस घर में लड़ाई झगड़ा होता है वहाँ माँ लक्ष्मी प्रवेश नहीं करती। दोस्तों, चौथी चीज़ है खंडित मूर्तियाँ। कभी भी भूल कर भी किसी देवी देवता की खंडित मूर्ति या तस्वीर की पूजा नहीं करनी चाहिए। ना ही टूटी हुई मूर्तियाँ या फटी हुई भगवान जी की फोटो को घर में रखें। शास्त्रों में बताया गया है कि भगवान जी की जो मूर्ति या तस्वीर खंडित हो जाती है, उसमें से भगवान जी का रूप निकल जाता है और वे केवल मूर्ति रह जाती है।
ऐसी मूर्ति के पूजा करने से दोष लगता है। अगर आपके घर में भी ऐसी भगवान जी की कोई मूर्ति या तस्वीर हो तो उसे तुरंत ही आप बाहर कर दें। अधिकतर लोग दीपावली पर लक्ष्मी जी, गणेश जी की मिट्टी की नई मूर्तियां लेकर आते हैं, लेकिन जो पुरानी मूर्तियां हैं उन्हें विसर्जित करने के स्थान पर अपने घर पर ही संभाल कर रख लेते हैं। अगर आपने भी ऐसा कर रखा है तो दोस्तों भगवान जी के उन सभी मूर्तियों को आप इस दीपावली से पहले ही अपने घर से बाहर निकाल दें। आप भगवान की इन तस्वीरों या मूर्तियों को या तो शुद्ध बहते हुए जल में विसर्जित कराएं या फिर किसी पवित्र स्थान पर रख दें। माना जाता है कि घर में अगर खंडित मूर्तियां या तस्वीर होती हैं तो इससे घर में दुर्भाग्य आता है और दोष लगता है और जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही Diwali की पूजा में मंदिर की अच्छे से सफाई करके ही पूजा करें, तभी देवी लक्ष्मी की असीम कृपा आपको मिल पाएगी। दोस्तों अगली चीज़ है खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान। अक्सर लोग टीवी, सीडी प्लेयर, फ्रिज आदि खराब होने के बाद भी उसे अपने घर से बाहर नहीं फेंकते, वो उसे घर के किसी कोने में रख देते हैं। मगर वास्तु के अनुसार इसे अशुभ माना जाता है। इससे परिवार के सदस्यों की सेहत पर बुरा असर होता है। साथ ही जीवन में तरक्की के रास्तों में भी रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों आपको घर में कोई भी छोटा बड़ा खराब इलेक्ट्रॉनिक का सामान दिखे, या तो उसे दिवाली से पहले आप सही करा लें या फिर उसे घर से निकाल फेंकें। दोस्तों अगली चीज़ है टूटा फूटा फर्नीचर। अगर आपके घर में कोई फर्नीचर टूट गया है तो उसकी दिवाली से पहले ही मरम्मत करा लें। अगर ठीक नहीं हो सकते तो उसे घर से बाहर निकाल दें। वैवाहिक जीवन की सुख शांति के लिए ज़रूरी है कि पति पत्नी का पलंग टूटा हुआ बिल्कुल भी ना हो। यदि पलंग ठीक नहीं है तो पति पत्नी के वैवाहिक जीवन में परेशानियां आने की आशंका बढ़ जाती है। इसीलिए इस दिवाली से पहले आप अपने घर के फर्नीचर को ठीक करा लें। यदि ठीक नहीं हो सकता तो उसे अवश्य ही घर से निकाल फेंकें, नहीं तो दोस्तों पारिवारिक जीवन में कलह और अशांति बनी रहती है और जहां अशांति और कलह होता है वहां माँ लक्ष्मी वास नहीं करती। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखेगा और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।